एसजीएसटी विभाग ने शहर के सभी एमएसओ और ऑपरेटर्स के साथ बैठक की। बैठक में सभी को पंजीयन कराने के लिए कहा गया है। एमएसओ और ऑपरेटर्स ने ग्रेड वन कमिश्नर के सामने अपनी तमाम तरह की समस्याएँ रखी।
एसजीएसटी विभाग में ग्रेड वन कमिश्नर के सामने बैठे जिन व्यक्तियों को आप सभी देख रहे हैं, इनमें से कुछ एमएसओ हैं, जबकि कुछ लोग केबल ऑपरेटर्स हैं। दरअसल एसजीएसटी विभाग के ग्रेड वन कमिश्नर ने इन सभी को जीएसटी में पंजीयन कराने के लिए बुलाया था। जीएसटी में पंजीकृत कराने से होने वाले लाभ के बारे में सभी को बताया गया।
जैसा उन्होंने बताया कि हर केबल ऑपरेटर के लिए रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है। हम अपने सीए से बात करके और अगर अनिवार्यता है 40 लाख से छोटे व्यापारियों के लिए भी तो रजिस्ट्रेशन कराएंगे।
जो रजिस्टर्ड हैं उनको दस लाख का दुर्घटना बीमा सरकार दे रही है और भी पेंशन योजना भी है जो बड़े व्यापारी हैं उनके लिए ऐसी योजनाएं भी हैं गवर्नमेंट के। ये जानकारी नहीं थी पहले किसी को, जो आज दी गई है। योजना बहुत अच्छी गवर्नमेंट की और मैं कह रहा हूँ सबको फॉलो करना चाहिए।
वर्ष 2020 की शुरुआत में ही एसजीएसटी विभाग को पहले ही दिन से एक बड़ा टारगेट दिया गया है। अब विभाग पहले ही दिन से यानी कि 1 जनवरी से ही छक्के मारने के लिए लगा हुआ है। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद से ही विभाग के सभी अधिकारी व्यापार और ट्रेड से जुड़े हुए एक एक व्यक्ति से बात कर उनका पंजीयन कराने के लिए बता रहे हैं। एमएसओ ने अधिकारियों के सामने अपनी तमाम तरह की समस्याएं रखी। जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के बाद मिलने वाली सुविधाओं के बारे में भी जानकारी दी गई।
समस्या एक तो ये है जो एमआरपी चैनलों की है उसके ऊपर टैक्स लिया जा रहा है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ऑल ओवर इंडिया की, जो कि इस मुद्दे को कोई नहीं उठा रहा है। एमआरपी के ऊपर जो चैनल्स का रेट है उसके ऊपर टैक्स लिया जा रहा है, कोई नहीं उठा रहा है। दूसरी गंभीर समस्या यह है कि बाहर से लोग, कुछ लोग जिनका रजिस्ट्रेशन ना नाम ना पता कुछ नहीं, लाइन लेके आ गए हैं जो पूरे agra में गंदगी फैलाने का काम कर रहे हैं। कोई फ्री कहता है, कोई कहता है मैं इतने पैसे और दूंगा तेरे को, तो कहाँ से ला रहे हैं, इसकी जांच होनी चाहिए मेरे हिसाब से।
हमारी समस्याएं बहुत थी, जैसे कि किसी भी चैनल की एमआरपी थी, उसके बाद हमको जीएसटी अलग से ग्राहक से लेकर देना होता था। इस पर ग्राहक से काफ़ी लड़ाई झगड़े भी होते थे। वो कहते थे एमआरपी के बाद ये जीएसटी टैक्स कैसा। दूसरी चीज़ थी, हमको कभी भी किसी एसटी पर एमआरपी नहीं मिलती थी, सॉरी बिलिंग नहीं मिलती थी, उसकी भी जानकारी हमने इधर दे दी है और इन्होंने भरोसा दिलाया है कि छोटा हो या बड़ा व्यापारी हो, सबके साथ नियम एक ही हो।
बैठक के दौरान एमएसओ ने कमिश्नर के सामने रजिस्ट्रेशन के बाद क्या कोई दिक्कत आएगी, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिना रजिस्ट्रेशन कराए ही काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों को चिन्हित करने की बात कही गई है। इस दौरान सबसे ज्यादा बात 40 लाख के टर्नओवर वाले व्यापारियों पर हुई, लेकिन सभी को जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य बताया गया।
और अब सबको रजिस्ट्रेशन लेना अनिवार्य है, जिसमें इन्हीं का फ़ायदा है, इन्हीं का हित है। उसमें दस लाख का दुर्घटना बीमा है जो गवर्नमेंट दे रही है, और कई योजनाएं हैं।
जो इनको लाभ मिलेगा रजिस्टर्ड होने के बाद लाभ ज़्यादा हैं, अभी कम है।
जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराने वालों के लिए भारत सरकार पेंशन योजना और आयुष्मान योजना का लाभ दे रही है, जबकि यूपी सरकार की ओर से 10 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा का लाभ भी दिया जा रहा है। इसके अलावा 5 करोड़ वाले व्यापारी के टर्नओवर के लिए तिमाही रिटर्न भरने की स्कीम आ रही है। सरकार का कहना है कि जीएसटी में पंजीयन कराने वाले व्यापारी सम्मान का प्रतीक है। जीएसटी कर प्रणाली में समस्त कार्य घर बैठे ऑनलाइन होते हैं। देश के किसी भी राज्य से खरीदे गए माल पर बीमा योजना के लिए किसी भी प्रकार का कोई प्रीमियम नहीं है। बीमा योजना के लिए किसी भी प्रकार का कोई प्रीमियम नहीं है। शून्य खरीद बिक्री से संबंधित रिटर्न्स एसएमएस के माध्यम से दाखिल करने की सुविधा भी दी जा रही है। Vinod junior, C news, Agra.
संजय प्लेस के व्यापारियों ने समस्या का समाधान न होने के चलते भाजपा पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। व्यापारियों का कहना है कि अधिकारी और नेता उनकी सुन नहीं रहे हैं। कोई सुनवाई नहीं होने से नाराज व्यापारियों ने भाजपा छोड़ दिया है।
संजय प्लेस की पार्किंग के लिए कई महीने से संघर्ष कर रहे व्यापारियों ने भाजपा से नाता तोड़ लिया है। 2008 से चल रहे पार्किंग का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। बोतल का जिन कुछ समय के लिए बंद हो जाता है, लेकिन कुछ समय बाद फिर से बाहर निकल आता है। व्यापारी जो अपना व्यापार करता है, आज उसे मजबूरन धरने पर बैठकर आंदोलन के लिए बाध्य होना पड़ा। यही यही कारण है कि 1300 से अधिक व्यापारियों का मोह भाजपा से भंग हो चुका है।
ये धरने पे सिर्फ हमारा एक सूत्रीय कार्यक्रम है, कोई ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट करने वाली कोई चीज़ नहीं है। हम लोग न्यायालय में इनके खिलाफ काफ़ी दिनों से केस किए बैठे हुए हैं। आ, ये जो नगर निगम है जिन्होंने ये अवैध तरीके से ठेका उठा रखा है और ये भी हमारे साथ न्यायालय में हैं। इन्होंने बिना न्यायालय की कोई परमिशन लिए हुए अवैध रूप से टेंडर डाला और तमाम गुंडे लफंगों को यहाँ पैसा वसूलने के लिए अनऑथराइज तरीके से कर दिया। न्यायालय की इसमें कोई सहमति नहीं है, सहमति दिखा दें, हम लोग यहाँ से छोड़ के चले जाएंगे।
सब व्यापारी आप ये देखें, दसवां आज धरने का दसवां दिन है, व्यापारी अपना व्यापार छोड़ के धरने पर बैठा हुआ है केवल एक अवैध पार्किंग वसूली के लिए। ये अवैध वसूली नगर निगम द्वारा ज़बरदस्ती अपने गुर्गों को दी गई है अवैध तरीके से, जबकि ये मामला सभी को मालूम है कि 2008 से कोर्ट में विचाराधीन है।
अपना व्यापार कारोबार छोड़कर संजय प्लेस वेलफेयर एसोसिएशन के व्यापारी संजय प्लेस में आने वाले ग्राहकों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन ना तो उनकी सुनवाई के लिए नगर निगम का कोई अधिकारी आ रहा है और ना ही कोई नेता आ रहा है। इससे परेशान व्यापारियों का कहना है कि उन्होंने भाजपा के सभी बड़े नेताओं और अध्यक्ष को पार्टी छोड़ने के लिए इस्तीफा भेज दिया है।
बीजेपी छोड़ने का मामला तो ये है कि जब यहाँ पे व्यापारियों को जो भी परेशानी आ रही है, आज तक दसवां दिन है यहाँ आंदोलन का, एक भी बीजेपी का नेता कोई हम लोगों के दुख दर्द में शामिल होने नहीं आया।
सर मामला ये है कि जो न्यायालय में काफ़ी टाइम से ये केस चल रहा था, उसके विरोध में कल हमने धरना दिया। काफ़ी हमारी जो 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 समस्याएँ थी उनका निदान नहीं हो रहा था। उस निदान से हताश होकर हमने अपने सभी कार्यों से बीजेपी को कल आस्थाओं से भी निकाल दिया। कल पूर्ण त्याग दिया। ग्यारह सौ तेईस लोगों ने रिटर्न में दिया हुआ है, सबकी डिटेल है मेंशन।
शांतिप्रिय तरीके से अपना व्यापार करने वाले व्यापारियों को आज सुनवाई नहीं होने से बागी तेवर अपनाने पड़ रहे हैं। पार्किंग के मामले में व्यापारी कई बार नगर निगम और जनप्रतिनिधियों के चक्कर काट चुके हैं, लेकिन अब तक उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है। चुनाव के समय याद आने वाले व्यापारियों को आज सभी भूल चुके हैं। इससे नाराज व्यापारियों ने आंदोलन करते हुए बागी तेवर अपना लिए हैं। Vinod junior, C news, Agra.